हे वो सब गाइस आज हम बात करने वाले हैं एरेज के बारे में। जावा के अंदर हम देखेंगे एरेज कैसे काम करते हैं। तो सब कुछ समझ रहे होंगे एरेज के अराउंड। एरेज एक मोस्टली यूज डेटा स्ट्रक्चर आपकी पूरी पूरी प्रोग्रामिंग के अंदर आप सबसे ज़्यादा जो डेटा स्ट्रक्चर यूज़ कर रहे होगे वो एरे ही होता है। डेटा स्ट्रक्चर क्या होता है भैया, हमें तो यही नहीं पता। तो बेसिकली एरे के अंदर आप लोग लिस्ट की फॉर्मेट में डेटा स्टोर कर सकते हो और एक डेटा स्ट्रक्चर के अंदर आप अलग अलग तरीके से डेटा स्टोर कर सकते हो। तो उनमें से एक तरीका आपका एरेज भी है। लिस्ट के अंदर आप लोग डेटा स्टोर कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर आप रियल वर्ल्ड में एक एग्जाम्पल समझो तो जैसे आपकी मम्मी ने आपको मार्केट भेजा कुछ सामान लाने के लिए, तो आपको एक लिस्ट देती है राइट, चार पांच आइटम्स की कि ये लाना, ये लाना, ये लाना है। इस टाइप की चीज़ों को अगर आप लोगों को डिनोट करना है प्रोग्रामिंग के अंदर तो कैसे डिनोट करोगे, एक लिस्ट कैसे बनाओगे, वो लिस्ट आप लोगों की एरेज की फॉर्मेट में ही बन रही होती है। तो जावा के अंदर एरेज कैसे काम करते हैं वो समझ रहे होंगे हम, और साथ में इसको कैसे आप लोग इनिशियलाइज करते हो, डिक्लेयर करते हो, यूज़ कैसे करोगे अपनी प्रोग्रामिंग के अंदर, वो सब समझ रहे होंगे। इसके साथ ही एरेज के अंदर कुछ और कंसेप्ट भी आते हैं कि एरे को सॉर्ट वगैरह करना, लेकिन वो हम देख रहे होंगे लाइव क्लास के अंदर, ठीक है। आज हम समझने वाले एरेज के बेसिक्स को। तो how do the arrays work हम पढ़ेंगे, इसके बाद क्रिएटिंग एंड डिक्लेयरिंग एरेज। इसके अलावा इटरेट करना होता है एरे के अंदर, तो उसमें एक फॉर ईच लूप के थ्रू आप इटरेट कर रहे होते हैं। तो फॉर लूप्स हमने पढ़ लिए थे, लूप्स पढ़ लिए थे बेसिकली। फॉर ईच लूप एक हमारा बच गया जो कि एरेज के अंदर सेंस बनाएगा, तो हम यहाँ पर समझेंगे इसे। And then multidimensional arrays, ये समझ रहे होंगे कि मेट्रिसेस वगैरह आप लोग कैसे बनाते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट रहने वाला है, लेकिन बहुत ही बिगनर फ्रेंडली तरीके से हम समझने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। तो how do the arrays work, यहाँ पे लिखा है arrays are stored in contiguous memory, contiguous memory location. तो बेसिकली मेमोरी के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें अलग अलग जगहों पर पड़ी रहती हैं। फॉर एग्जाम्पल सपोज करो दिस इज योर मेमोरी, ठीक है, ये एक बड़ी सी हमारी मेमोरी है और इसके अंदर आप लोगों का डेटा काफ़ी सारे रोज एंड कॉलम्स के अंदर फिल्ड होता है। इस तरीके से आप लोगों की मल्टीपल रोज बनी होती है एंड then columns बने होते हैं और मल्टीपल तरीके से आप लोगों का डेटा अलग अलग जगहों पर स्टोर होता है। आप लोग अपने प्रोग्राम लिखते हो, फॉर एग्जाम्पल आपने लिखा int age equals to let's say twenty six, इस तरीके से। तो ये जो एज नाम का वेरिएबल है ये कहीं पर स्टोर होगा और 26 नाम के डेटा को वो पॉइंट कर रहा होगा इस तरीके से, राइट। तो 26 वाला जो डेटा है ये आपको पता है इंट है, तो ये चार बाइट्स का होगा, राइट, फोर बाइट्स का होगा ये, और फोर बाइट्स का आप लोगों के लिए मेमोरी एलोकेट हो जाएगा। अब मैं बोलता हूँ कि आप लोगों को ना दस लोगों के एजेस स्टोर करनी है, दस लोग हैं, दस बच्चे हैं आपके, सपोज करो उनकी एज आप लोगों को पता नहीं है। कभी भी कोई आके पूछ सकता है कि बच्चे नंबर फोर की एज बताओ या फिर रोल नंबर फाइव की एज बताओ, इस तरीके से। तो आप कैसे उनकी एज स्टोर करोगे? तो एक तरीका तो ये है कि हम ऐसे कर सकते हैं, इंट एज वन बना लिया एक हमने, और एक इंट एज टू हमने बना लिया अलग, राइट, ट्वेंटी थ्री। इस तरीके से हम एज टेन तक बना सकते हैं और अलग अलग बच्चे की एज को हम स्टोर कर सकते हैं, राइट। बट ये एक अच्छा तरीका नहीं है क्योंकि यहाँ पर आप लोगों के अलग अलग जगहों पर डेटा पड़ा होगा, राइट, और आप लोगों को मैनेज भी करने पड़ेंगे अलग अलग वेरिएबल्स। बेसिकली जावा के अंदर आप लोग नहीं बता सकते कि किस जगह पे आपको कौन सा डेटा स्टोर करना है, राइट। अपने आप ही ऑपरेटिंग सिस्टम मेमोरी में अलग अलग जगहों पर डेटा स्टोर करता है।
तब प्रॉब्लम ये हो जाती है कि आप लोगों को ये दस के दस वेरिएबल मेंटेन करने पड़ेंगे, age one, age two, age ten, इस तरीके से। और अगर सपोज करो दस नहीं, आपके पास मिलियंस की लिस्ट है, बिलियंस की लिस्ट है, तो वो डेटा तो स्टोर नहीं हो पाएगा, राइट। वो डेटा स्टोर नहीं हो पाएगा क्योंकि आपको बहुत सारे वेरिएबल्स बनाने पड़ेंगे। तो उस जगह पे काम में आता है आप लोगों का एरेज। अगर आपको दिख रहा है कि मुझे सेम टाइप का डेटा स्टोर करना है, तो ए एरेज जो होते हैं वो आपके सेम टाइप के डेटा को स्टोर करने के काम में आता है, ठीक है, सेम टाइप का डेटा। इसका मतलब कि आपको बहुत सारे इंट अगर स्टोर करना है तो एक काम करो, इसकी एक लिस्ट बना लो इस तरीके से, ठीक है। एरे के अंदर आप लोगों की लिस्ट बन जाती है और उसके अंदर आप जितना मर्जी डेटा स्टोर कर सकते हो। आप यहाँ पे एरे का साइज़ बता दो, सपोज करो हमने बोल दिया दस बच्चे हैं, यहाँ पे वैसे कितने हैं, zero one two three four five six, तो यहाँ पर टोटल सेवन जगह हैं, राइट। आप नोट कर रहे हो कि मैं यहाँ पर जीरो से स्टार्ट कर रहा हूँ, एक्चुअली ये इंडेक्स है, ठीक है, ये आप लोगों की इंडेक्स है जो कि जीरो से स्टार्ट होती है। तो एरे के अंदर अगर आप लोगों को किसी भी चीज़ को एक्सेस करना है तो वो जीरो से स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर हमें दिख रहा है कि एरे का साइज़ क्या है, बेसिकली इसकी लेंथ क्या है, इसकी लेंथ है सेवन, क्योंकि इसके अंदर सेवन जगह हैं जहाँ पर आप डेटा डाल सकते हो। और आप लोगों के लिए जब आप ऐसे एरे बना रहे होगे तो कॉन्टिगस फैशन के अंदर, मतलब लगातार लाइन में, लगातार मेमोरी के अंदर सेवन, सेवन इंट्स का डेटा अलोकेट हो जाएगा आप लोगों के लिए। तो आप लोगों का डेटा लाइन से स्टोर होगा उस केस में। जैसे कि यहाँ पर तो ट्वेंटी सिक्स वाला डेटा सपोज करो इस जगह पे है टू वन ज़ीरो टू इस जगह पे, और यहाँ पे ये वाला जो डेटा है वो सपोज करो यहाँ पर है थ्री वन टू फोर, यहाँ पे ये वाला डेटा जो है सपोज करो फाइव वन टू ज़ीरो। मैंने ऐसे रैंडम जगह लिख दी है, कुछ भी हो सकती है, जगहों की, जगहों के नंबर है ये बेसिकली, जैसे आपके घर के नंबर होते हैं वैसे ही। लेकिन अब जब आपने ऐसे एरे बना दिया ना, तो एरे बनाने से क्या होता है, आपका कंटिगुअस फैशन के अंदर, यहाँ पे लिखा है ना कंटिगुअस मेमोरी के अंदर आप लोगों का डेटा स्टोर होगा। तो यहाँ पे आपका डेटा जो है कंटिगुअस मेमोरी में स्टोर होगा। और अब आप इन जगहों पे अपना डेटा स्टोर कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आपको ये सब स्टोर करना था, राइट, तो ट्वेंटी सिक्स यहाँ डाल दिया आपने, ट्वेंटी थ्री यहाँ पर डाल दिया आपने, इसके अलावा कुछ और बच्चे होंगे यहाँ पर डाल दिए, उसके बाद ट्वेंटी वन यहाँ डाल दिया आपने। तो इस तरीके से सात बच्चों के नंबर्स आप स्टोर कर सकते हैं यहाँ पर। इस तरीके से आप लोग एक लिस्ट स्टोर कर सकते हो, कंटिन्यूस फैशन में आपका डेटा स्टोर होता है। इसको जरा ठीक समझेंगे कि इसकी हेल्प से फिर एरे इतना ऑप्टिमाइज कैसे हो जाता है, ठीक है। एरे को पता कैसे चलता है कि आपको यहाँ का डेटा निकालना है, तो वो कैसे पता लगा लेता है, उसको मेमोरी लोकेशन तो नहीं रखता वो अपने पास, तो उसे पता कैसे लगता है, ये सब अभी हम पढ़ रहे होंगे। लेकिन हाँ, एरेज इस तरीके से काम करते हैं। अभी एरेज के अंदर थोड़ा और डीप में जाएंगे, लेकिन एक बार ज़रा ये समझ लेते हैं कि एरे को आप लोग कैसे क्रिएट करते हो जावा के अंदर और एरे को यूज़ किस तरीके से करते हो जावा के अंदर, ठीक है। तो बेसिकली दो चीज़ें होती है, सबसे पहले आप डिक्लेयर करते हो, उसके बाद आप लोग इनिशियलाइज करते हो या फिर एलोकेट करते हो मेमोरी को, राइट। आप लोगों ने देखा था इंट के अंदर, जैसे आपका ये इंट वेरिएबल है, तो जो आपने सिर्फ ये लिखा इंट एज, तो इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं डिक्लेयरिंग अ वेरिएबल या फिर डिक्लेरेशन। हमने यहाँ पर वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया कि सुनो जावा प्रोग्राम, हम एज नाम का वेरिएबल कभी ना कभी यूज़ करेंगे। वी आर डिक्लेयरिंग कि हमारे पास एज नाम का वेरिएबल है जो कि हम यूज़ करेंगे कभी ना कभी। तो ये आपने डिक्लेयर किया है। अब आपको इनिशियलाइज करना है, Age equals to twenty three let's say. तो आपने एज वेरिएबल को इनिशियलाइज कर दिया कि सुनो आज आज हमने इसका नामकरण कर दिया है। बेसिकली नामकरण तो पहले हो गया था आज, लेकिन इसको हमने एक वैल्यू भी दे दिया है कि इसके अंदर 23 डेटा स्टोर होगा। इसको हमने इनिशियलाइज कर दिया, इसको हमने बता दिया है कि ये 23 इसके अंदर डेटा स्टोर होगा, ठीक है। This thing is initialisation. जब आप इसको पहली बार बताते हो, इनिशियल, एक सेकेंड, इनिशियलाइजेशन इस तरीके से काम करता है। तो सिमिलर चीज़ हम यहाँ पे कर रहे हैं। हम पहले एरे डिक्लेयर करते हैं। डिक्लेयर करने के लिए आपके पास सिंटैक्स ऐसा कुछ होता है, देख सकते हो आप। आप पहले इंट लगाया क्योंकि आपको इंट टाइप का डेटा स्टोर करना है एरे के अंदर। उसके बाद आपका वेरिएबल का नेम आएगा जो भी आपको बनाना है। उसके बाद यहाँ पर देख रहे हो ये this is called square brackets. ये स्क्वायर ब्रैकेट्स आप लगाते हैं तो जावा समझ जाता है कि अच्छा यहाँ पे ये एरे बनाना चाहते हैं, तो स्क्वायर ब्रैकेट्स लगाते हैं तो एरे बन जाता है। अब आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो कि इंट, उसके बाद एरे का नाम, वेरिएबल का नाम, उसके बाद आपने स्क्वायर ब्रैकेट आगे लगा दिया। या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो कि इंट, उसके बाद आपने स्क्वायर ब्रैकेट लगा दिया कि आप इंट का एरे बना रहे हो और उसके बाद आपने वेरिएबल का नाम लिख दिया। दोनों ही तरीके वैलिड हैं, दोनों में से किसी भी तरीके को यूज़ कर सकते हो। मोस्टली आपको क्या करना चाहिए कि एक तरीका अपना लो और उसी तरीके को फॉलो करते रहो पूरी ज़िंदगी भर, ठीक है। बार बार कंफ्यूज नहीं होगे उससे और कंसिस्टेंसी रहेगी आपके कोड के अंदर। तो आप इसमें से, मैं तो यूजुअली ये ऊपर वाला जो तरीका है ना ये यूज़ कर रहा होता हूँ। तो एक बार जब आपने एरे इस, इस तरीके से डिक्लेयर कर दिया कि ठीक है मेरे पास इस नाम का एक एरे बनेगा, तो आपको बताना पड़ेगा। अभी यहाँ पर कुछ भी मेमोरी के अंदर स्पेस एलोकेट नहीं हुआ है। आपको अगर स्पेस एलोकेट करना है तो बताना पड़ता है पहले से ही जावा के अंदर कि कितने साइज़ का एरे रहने वाला है। मैंने बता दिया मेरा ट्वेंटी साइज़ का एरे रहने वाला है। तो ये तरीका होता है एरे को डिक्लेयर करने के बाद मेमोरी एलोकेट करने के लिए, ठीक है। आप इस तरीके से मेमोरी एलोकेट कर रहे हो कि आपने बता दिया कि ट्वेंटी इंट्स का डेटा आप ट्वेंटी इंट्स का डेटा आप हमारे लिए एलोकेट कर दो, फिक्स कर दो, रिजर्व कर दो मेमोरी के अंदर, ये हम यूज़ करेंगे कभी ना कभी। इस मेमोरी के अंदर कभी कुछ और मत डाल देना क्योंकि ये हमारे लिए एलोकेट हो गई है मेमोरी, ठीक है। अब ये एलोकेट कैसे होती है, किस तरीके से काम करते हुए हम समझेंगे, लेकिन एक बार जावा के अंदर आते हैं और थोड़ा सा कोड करते हैं, क्योंकि कोड करने के बाद ना थोड़ा सा एक्चुअल फील आते हैं कि हाँ ठीक है इस तरीके से चीज़ें काम करिए, राइट। तो यहाँ पे मैं बना देता हूँ एक एरेज नाम का पैकेज। पैकेज नेम हमेशा आपको स्मॉल से स्टार्ट करना है, स्मॉल के कैरेक्टर से। अगर कैपिटल से स्टार्ट करोगे तो ये वैसे आपको वार्निंग दे देगा। वार्निंग नहीं दी इसने, वार्निंग नहीं दी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, हम इसको फिर भी रीनेम करेंगे, ठीक है। Refactor, rename and let's name it arrays, ठीक है। कुछ कुछ तरीके होते हैं, कुछ रूल होते हैं, कुछ रेगुलेशन होते हैं जिनको फॉलो करना चाहिए, राइट। तो पैकेज के नेम जो होते हैं वो स्मॉल केस कैरेक्टर से स्टार्ट होते हैं। उसके बाद हम इसके अंदर बनाएंगे बेसिक्स ऑफ एरे, और इसके बाद ये सारी फाइल्स मैं यहाँ पे हटा देता हूँ।
पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, और यहाँ पे आप अपना काम करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमने देखा एरे हमें डिक्लेयर करना है। डिक्लेयर करने के लिए आपको कुछ नहीं करना। सपोज करो मैं एज स्टोर करने वाला हूँ कुछ बच्चों की, ठीक है। तो इंट एज, उसके बाद आपने स्क्वायर ब्रैकेट लगा दिया एंड that's it. इससे क्या हुआ, आपने बोल दिया कि एज नाम का एक वेरिएबल जो कि इंट एरे है उसको आप स्टोर कर लो, ठीक है। अभी कितने एज, कितनी एज स्टोर करने वाली है हमने कुछ नहीं बताया। तो इसने क्या किया, बस एज नाम का वेरिएबल एक स्टैक मेमोरी में स्टोर कर लिया इसने, लेकिन प्रॉपर स्पेस एलोकेट नहीं किया है एज का, ठीक है। बस एक मेमोरी में बता दिया कि ठीक है ये एज नाम का कुछ बनाना चाहता है, लेकिन कितनी एज, क्या एज, कुछ नहीं बताया इसने अभी तक, डेटा नहीं बताया। तो बस आप वेरिएबल स्टोर करो, ठीक है। आप बस ये एज नाम का वेरिएबल स्टोर करो मेमोरी के अंदर, लेकिन इसके अंदर क्या स्टोर होने वाला है वो अभी मत स्टोर करो, ठीक है, ठीक है, क्योंकि अभी सिर्फ हमने डिक्लेयर किया। अब इसके बाद हम मेमोरी एलोकेट करेंगे। मेमोरी एलोकेट करने के लिए हम यहाँ पे अगली लाइन में आके लिखेंगे age equals to new int, और यहाँ पे मैं बताऊंगा let's say पाँच बच्चे हैं, ठीक है। तो पांच बच्चों की एज में इस तरीके से स्टोर कर पाऊंगा। तो ये वाली लाइन जो है हमारी, ये है डिक्लेरेशन, और ये वाली लाइन में हमारी एलोकेशन, ठीक है। हमारे पास मेमोरी एलोकेट हो गई है। तो इस तरीके से आप लोगों ने डिक्लेरेशन किया, एलोकेशन किया। आप चाहो तो इन दोनों चीज़ों को एक लाइन में भी कर सकते हो। भैया एक लाइन में कैसे करेंगे, तो इस तरीके से कर सकते हो, int age equals to new int और let's say again पाँच बच्चों की। तो यहाँ पे ये वार्निंग दे रहा है, एरर दे रहा है एक्चुअली, वो इसलिए क्योंकि आपने एज ऑलरेडी बना रखा है, तो इसको हम कमेंट कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हो डिक्लेरेशन एलोकेशन आपने अलग अलग लाइन में किया, इस जगह पे हमने एक ही लाइन में दोनों चीज़ें कर दिया। हमने एज नाम का वेरिएबल बना दिया जो कि एक एरे है, इंट का एरे है, और साथ में ये बता दिया कि इसके अंदर पाँच ही नंबर्स आ सकते हैं, पाँच बार ही नंबर्स डाल सकते हो आप। तो इस तरीके से आप लोगों के एरे बन रहे होते हैं। अब इसके अंदर अब अगली बात आती है कि आप इसे एक्सेस कैसे करोगे, इसके अंदर चीज़ें कैसे डालोगे, ठीक है। तो चीज़ें डालने के लिए आप इसको, मैं जो मैंने बताया था आपको पहले कि इसके अंदर आप लोगों की जो इंडेक्सिंग होती है वो आपकी जीरो से स्टार्ट होती है। This is called indexing, ठीक है। तो मैंने अगर पाँच बच्चों का एज बनाया है, मैं दोबारा बनाता हूँ यहाँ पर, और आप देखोगे कि अगर मैंने पाँच बच्चों का बनाया है और यहाँ पर मैं इंडेक्स कर देता हूँ zero one two three four, हमें पता है इसकी लेंथ क्या है, लेंथ है फाइव, मतलब इसके अंदर हमने पांच चीज़ें स्टोर करी है, राइट। और हमने बनाया कैसे इसको, इस तरीके से यहाँ पर बस पाँच रखा और बना दिया। और ये हमारा एज है, राइट, ये हमारा एज है। तो बेसिकली एज नाम का जो वेरिएबल है ये क्या करता है, ये एज नाम का वेरिएबल जो पहली पोजीशन जो होता है ना उसको पॉइंट कर रहा होता है। जैसे आप यहाँ पर देखो, आपने सिर्फ एक इंट बनाया है, ठीक है, यहाँ पे आपने एरे नहीं बनाया। तो आपने यहाँ पे क्या, जब एज 23 लिखा था तो ये मेमोरी के अंदर सीधा 23 वाली लोकेशन को पॉइंट कर रहा होता है, राइट। एक ही चीज़ को पॉइंट कर रहा होता है, ये मेमोरी में बताता है कि एज जो है वो 23 वाली जगह पर रखा हुआ है। ये हमने बहुत पहले वेरिएबल पढ़ते टाइम देख लिया था।
लेकिन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर भी आपने एक ही वेरिएबल बनाया है, यहाँ पे आपने बहुत सारे वेरिएबल तो बनाए नहीं है, एज वन एज टू वगैरह ये सब तो बनाए नहीं है, आपने सिर्फ एक ही चीज़ बनाई है। तो ये क्या करता है, ये सिर्फ पहली जगह को पॉइंट करता है, इस जगह को। मतलब अगर आप कहीं बोलोगे भाई एज कहाँ पर स्टोर कर रखा है आपने डेटा को, तो ये बता देगा भाई पहला डेटा जो है ना वो इस जगह पर स्टोर्ड है। अब इसका जो मेमोरी में कुछ नंबर हो सकता है, फॉर एग्जांपल सपोज करो ये नंबर है टू वन थ्री टू, कि भैया ये टू वन थ्री टू वाली जगह पर ये पहला डेटा स्टोर्ड है। तो आप बोलोगे ठीक है, तो अब मुझे बाकी चीज़ें एक्सेस करनी तो वो कैसे करूँगा? तो बोलेगा सुनो, आपने मुझे तो बता दिया ना कि मैं कहाँ पर हूँ, और मुझे ये पता है कि सबके सब जो है वो चार चार लेंथ के हैं। ये कैसे पता है? क्योंकि ये आपने शुरुआत में बता दिया था कि आप एक इंट टाइप का एरे बनाना चाहते हो, तो मुझे पता है सबके सब चार चार बाइट के हैं, और अगर मुझे पहली वाली बाइट की लोकेशन पता है तो मैं अगली वाली बाइट की किसी भी बाइट की लोकेशन आराम से कैलकुलेट कर सकता हूँ। छोटी सी मैथ लगानी है मेरे को, ठीक है। तो सपोज करो इसके अंदर मैं डेटा डालता हूँ five two twelve twenty three sixteen, इस तरीके से मैंने डेटा डाल दिया। अब मुझे अगर डेटा नंबर ये वाला थ्री वाला डेटा एक्सेस करना है, याद रखना ये थ्री वाला डेटा जो है वो एक्चुअली में लिस्ट में फोर्थ नंबर पे आता है, राइट। ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में वो फोर्थ नंबर पे आता है कि हम बोलेंगे पहला first second third fourth, right. लेकिन एरे के अंदर जो इंडेक्सिंग होती है वो जीरो से स्टार्ट होती है। This is called, again मैं बोल रहा हूँ, ये होती है इंडेक्सिंग, कि एरे जीरो बेस्ड इंडेक्स होता है, ठीक है। जीरो बेस्ड इंडेक्स होता है, इसका मतलब जीरो से स्टार्ट होती है इसके अंदर ये। तो अगर आपको कुछ भी चीज़ एक्सेस करनी है, अगर सपोज करो थर्ड नंबर वाली पोजीशन एक्सेस करनी है तो आप ऐसे एक्सेस करोगे एज, उसके बाद स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर आप डालोगे थ्री ऐसे। इसके अंदर सपोज करो आपको ट्वेंटी थ्री स्टोर करना था तो आप इस तरीके से ट्वेंटी थ्री स्टोर कर सकते हो। तो एज थ्री के अंदर ट्वेंटी थ्री चला गया। शुरुआत में जब आपने बनाया था, सिंपल आपने बनाया था, तो सबके अंदर शुरुआत में बाय डिफॉल्ट इंट के अंदर बाय डिफॉल्ट क्या स्टोर होता है जावा के अंदर जीरो, ठीक है। इंट के अंदर बाय डिफॉल्ट जीरो स्टोर होता है, फ्लोट के अंदर जीरो पॉइंट जीरो स्टोर होता है, बूलियन के अंदर आपका बाय डिफॉल्ट फॉल्स स्टोर होता है। सिमिलरली इंट के अंदर बाय डिफॉल्ट आपका जीरो स्टोर होता है। तो इंट का एरे बनाया तो सब जगह पे जीरो स्टोर था शुरुआत में। उसके बाद आपने थ्री वाली पोजीशन पे आपने ट्वेंटी थ्री डाल दिया, तो इस तरीके से आप ट्वेंटी थ्री एक्सेस कर पा रहे हो। सेम चीज़ जरा देखते हैं किस तरीके से काम करती है। अभी ये मेमोरी वाली जो चीज़ है ना, मैं एक बार दोबारा बताऊंगा आपको, लेकिन एक बार जरा कोड में समझते हैं इसको पहले। तो age of let's say zero equals to मैंने कर दिया फाइव। इसका मतलब मैंने बता दिया कि पहली पोजीशन पे, पहली वाली पोजीशन ये वाली, इस जगह पे मैंने फाइव को रखा हुआ है। अगली पोजीशन पे मुझे टू को रखना है, राइट। तो मैं बताऊंगा age one equals to two, इस तरीके से। अब एक काम करते हैं, जरा प्रिंट करके देख लेते हैं इन चीज़ों को। तो एस आउट करूँगा मैं, एस आउट और एज ज़ीरो। अगर आपको किसी चीज़ को प्रिंट कराना है तो उसके लिए आप इस तरीके से प्रिंट कराते हो उसको, ठीक है। सेम चीज़ मैं रिपीट करता हूँ, एज ज़ीरो ये है, एज वन ये है, एज टू भी मैं प्रिंट करा के देखता हूँ कि क्या प्रिंट होता है, ठीक है। तो एक बार इसे चलाते हैं ज़रा, और चलाने के लिए रन, और आप देखोगे फाइव प्रिंट किया इसने पहले, क्योंकि एज ज़ीरो पर तो फाइव रखा है, वन पे टू रखा है, लेकिन उसके बाद इसने ज़ीरो प्रिंट किया। अब आप बोलोगे ज़ीरो कहाँ से प्रिंट कर दिया इसने? तो जो मैंने आपको बताया था अगेन कि डिफ़ॉल्ट वैल्यू है, ठीक है, ये इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू है, राइट, ये इसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू है। आपको पता है कि जो एरे बना है यहाँ पर, ये आपका पाँच साइज़ का बना है शुरुआत में।
पाँच साइज़ का बना है ज़ीरो वन टू थ्री फोर और शुरुआत में सब जगह पे ज़ीरो स्टोर था, यहाँ भी ज़ीरो, यहाँ भी ज़ीरो, यहाँ भी ज़ीरो, यहाँ भी ज़ीरो, यहाँ भी ज़ीरो। अब आपने एज ज़ीरो पे डाल दिया फाइव, तो मतलब इस जगह पे आपने डाल दिया फाइव, तो इस जगह पे आपने फाइव डाल दिया है। इसको मैं हटाता हूँ यहाँ से, इस जगह पे आपने फाइव डाल दिया है। सिमिलरली इस जगह पे आपने क्या डाल दिया, इस जगह पे डाल दिया आपने टू, लेकिन इस जगह पे तो अभी भी ज़ीरो पड़ा हुआ है। तो जब आप ये प्रिंट करा रहे हो तो आपका फाइव प्रिंट हो रहा है, आप ये प्रिंट करा रहे हो वन वाली पोजीशन पे तो आपका टू प्रिंट हो रहा है, लेकिन जब आप ये प्रिंट करा रहे हो सेकंड वाली पोजीशन पे तो आपका अभी भी ज़ीरो रखा हुआ है, इसलिए आपका यहाँ पे ज़ीरो प्रिंट हो रहा है। ये बात क्लियर है कि बाय डिफॉल्ट सब जगह ज़ीरो स्टोर्ड है। तो इस तरीके से आप लोगों का एरे काम करते हैं, I think समझ में आ रहे होंगे, और इस तरीके से आप लोग चीज़ें एक्सेस कर पा रहे हो। अब लेकिन एक क्वेश्चन अभी भी अनआंसर्ड है कि ये एज, ये जावा अपने आप कैसे पता लगा ले रहा है कि थर्ड पोजीशन पे क्या है। तो ये कमाल है कंटिन्यूअस मेमोरी में एलोकेट करने की वजह से, ठीक है, क्योंकि आप डेटा जो है वो कंटिन्यूअस फैशन में एलोकेट कर रहे हो यहाँ पर, ठीक है। कंटिन्यूअस फैशन मतलब एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक। इसका मतलब अगर कोई चीज़ यहाँ पर टू वन थ्री टू पर स्टोर्ड है तो अगली चीज़ यहाँ पर two one three two plus four which is let's say two one three six, तो ये टू वन थ्री सिक्स पर स्टोर्ड होगा। ये आपका स्टोर होगा टू वन फोर ज़ीरो पर, ये आपका स्टोर होगा टू वन फोर फोर पर, ये आपका स्टोर होगा टू वन फोर एट पर, इस तरीके से, क्योंकि सबके सब चार चार साइज़ के हैं। ये बस मैं आपको बता रहा हूँ समझाने के लिए, एक्चुअली मेमोरी में पता नहीं कैसे होता है, ठीक है। वो शायद बिट लेवल पर करते हैं या फिर जो भी उन्होंने हेक्स कोड वगैरह बना रखे हैं मेमोरी के, उनका अलग ही काम होता है। लेकिन इस तरीके से डेटा आपका कंटिन्यूस फैशन में, ये तो गारंटेड है कि कंटिन्यूस फैशन में स्टोर्ड है। तो अगर आप लोगों को बताना है कि एज थ्री की वैल्यू क्या होगी, तो मुझे पता है जीरो कहाँ पर स्टोर्ड है, राइट, मुझे जीरो का एड्रेस पता है, तो address of zero, address of zero plus कौन सी इंडेक्स आप पता लगाना चाहते हो, इंडेक्स मल्टीप्लाई बाय साइज, ये फॉर्मूला होता है आप लोगों का, ठीक है। This is the formula. इस फॉर्मूला से आप किसी भी जगह को पता लगा सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर आपको थर्ड का पता लगाना है तो एड्रेस ऑफ जीरो कितना है, तो वो है टू वन थ्री टू, उसका प्लस करना है इंडेक्स, कौन सी इंडेक्स पता लगानी है, तो थर्ड इंडेक्स पता लगानी है, मल्टीप्लाई बाय साइज के कितना है इंट का, तो इंट का साइज है फोर, तो ऐड कर दो तो थ्री फोर ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व आप इसमें ऐड करोगे तो बन जाएगा आपका टू वन फोर फोर, और ये देखो आपका two one four four, two one four four पे आपका ट्वेंटी थ्री परसेंट है। तो इस तरीके से ये इंटरनली ये कैलकुलेशन कर लेता है जावा, ठीक है। एरे बनाते टाइम इंटरनली कैलकुलेशन हो जाती है क्योंकि सबके सब लाइन से स्टोर्ड है, तो इसी वजह से ये चाहे आप थर्ड पोजीशन का पता लगाना चाहो डेटा, चाहे आप हंड्रेड पोजीशन का पता लगाना चाहो डेटा, आप इसीलिए पता लगा सकते हो क्योंकि सब कुछ कंटिन्यूस फैशन में स्टोर्ड है। तो I think अभी आपको एरे समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी समझ नहीं आया तो एक बार दोबारा देखना इसको, ठीक है। फिर भी समझ नहीं आया तो एक बार आप पूछ लेना हमसे, आप लोगों की हेल्प की जाएगी, ठीक है। लेकिन एरे इस तरीके से क्रिएट होते हैं, इस तरीके से आप लोगों का डिक्लेयर की जाते हैं, इस तरीके से आप लोगों का मेमोरी एलोकेट की जाती है। जब आप मेमोरी एलोकेट कर देते हो एक बार एरे के अंदर, तो उसके बाद आप लोग एरे की मेमोरी को चेंज नहीं कर सकते हो। तो अगला कंसेप्ट ये समझेंगे कि एक बार जब आपने एरे बना दिया जावा के अंदर, आपने बोल दिया सुनो भाई एरे जो है वो पाँच लेंथ का हुआ, या फिर जैसे यहाँ पे बता दिया एरे जो है वो बीस लेंथ का है, तो उसके बाद बीस लेंथ की मेमोरी आप लोगों के लिए एलोकेट हो जाएगी। उसके बाद आपका मन करे कि नहीं यार क्लास में एक इक्कीसवां बच्चा भी आ गया है तो मुझे एक बढ़ानी है मेमोरी, या फिर पाँच बच्चे ऐड हो गए तो पाँच मेमोरी बढ़ानी है, आप नहीं कर सकते जावा के अंदर। आपको क्या करना पड़ेगा, तब आपको एक नया एरे बनाना पड़ेगा जो कि 21 लेंथ का या फिर 25 लेंथ का होगा। उसके अंदर पिछले एरे के डेटा को कॉपी करना पड़ेगा और साथ में नए बच्चों को फिर ऐड करना पड़ेगा एंड में। समझ में आ रही हो? एरे एक बार आप लोगों ने जिस साइज़ का डिक्लेयर कर दिया, एरे आप लोगों ने जिस साइज़ का एलोकेट कर दिया, बीस साइज़ का जो एलोकेट कर दिया, तो उतने ही साइज़ का एरे बन जाएगा मेमोरी के अंदर। उसके बाद आपको उसके साइज़ को चेंज नहीं कर सकते। इसलिए कहते हैं कि जावा के अंदर एरे जो होते हैं वो आपके स्टैटिक साइज़ के होते हैं, फिक्स साइज़ के होते हैं। तो आप बोले भैया ऐसे मुझे फिक्स साइज़ में तो मज़ा नहीं आता, मुझे तो वेरिएबल साइज़ एरे चाहिए, तो वो हम पढ़ेंगे अभी। जब हम कलेक्शन फ्रेमवर्क की बात करेंगे तो हम बात करेंगे एक लिंक लिस्ट की, एरे लिस्ट की, तो इसके अंदर आप लोगों के वेरिएबल साइज़ की चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो उसे हम बाद में देखेंगे, लेकिन फिलहाल अभी हम समझ लेते हैं कि एक बार आपने जो एरे बना दिया, पाँच साइज़ का एरे बना दिया, तो इसकी लेंथ पाँच हो जाएगी। ये लेंथ आप लोग कैसे एक्सेस कर सकते हो जावा के अंदर, ज़रा समझते हैं। तो अगर आप लोगों को पता ना है बाद में कभी कि एरे की लेंथ कितनी है, अगर आपको कभी एरे की लेंथ प्रिंट करानी है तो कैसे प्रिंट कराओगे, उसके लिए आप लिखोगे एरे का नाम, उसके बाद आप लगाओगे एक डॉट, ठीक है। ये डॉट बड़े कमाल का होता है। डॉट लगाते हमें यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें दिखती हैं। तो बेसिकली करना क्या है, ये स्ट्रीम वगैरह जो इसके अंदर डाल रखे हैं ये तो हम बाद में पढ़ेंगे कभी, ठीक है। स्ट्रीम एक नया आ गया है आपका, आ, लेकिन इसके अलावा लेंथ जो देख रहे हो, ये लेंथ ये आपका रिटर्न करता है इंट, इसको ज़रा क्लिक करते हैं, या तो आप क्लिक कर सकते थे ऐसे, या फिर एज डॉट लेंथ भी यहाँ पर लिख सकते थे, उससे भी आपका एज डॉट लेंथ आ जाएगा। ये बेसिकली आपको बताता है कि इस एरे की लेंथ कितनी है, इस एरे के अंदर कितने एलिमेंट आ सकते हैं, इस एरे को कितना साइज एलोकेट हो रखा है। तो रन करते हैं तो आपको पता है यहाँ पर पाँच प्रिंट होने वाला है, ठीक है। ये ऊपर वाले तो इसके एरे के नंबर्स हैं जो आपने यहाँ प्रिंट किया है, उसके बाद एंड में आपका एरे का साइज प्रिंट हुआ है। तो this is how you initialize and declare your array, and this is how you use your array, this is how you change data in your array. इसके अंदर अभी कुछ और कुल कुल चीज़ें देखेंगे तो एरे के कंसेप्ट और ज़्यादा क्लियर हो रहे होंगे कि एरे रियल वर्ल्ड में कैसे यूज होता है, ठीक है, वो भी हम देखेंगे। लेकिन एक और कंसेप्ट होता है which is called initialization of array, कि आप एरे को डायरेक्टली इनिशियलाइज भी कर सकते हो। जैसे आप लोगों ने देखा ना यहाँ पे, यहाँ पे आप आ, किसी एक पर्टिकुलर वेरिएबल को इनिशियलाइज करते हो, इसी तरीके से आप चाहो तो एरे को भी शुरुआत में इनिशियलाइज कर सकते हो। अगर आप लोगों को पहले से ही पता है कि आ, मेरी क्लास में ये पाँच बच्चे हैं, इनकी एज ये रहने वाली है, तो आप सीधा उनको इनिशियलाइज ही कर सकते हो चाहो तो। आपको पता है कि पाँच ही बच्चे और उनकी एज क्या है, तो आप बजाय ये करने के आप उनकी एज को इनिशियलाइज भी कर सकते हो। तो एक काम करते हैं, एज का एग्जाम्पल नहीं लेता मैं, अब एग्जाम्पल चेंज करते हैं। For example let's say marks, ठीक है, मुझे मार्क्स स्टोर करने हैं बच्चों के, तो आप ऐसे कर सकते हो इंट मार्क्स, और आपको बताना पड़ेगा कि ये एरे है, तो ये तो आपको बताना ही पड़ेगा, ठीक है। This is how you declare, तो आपने डिक्लेयर कर दिया। उसके बाद इनिशियलाइज करना है, तो इनिशियलाइज करने के लिए इक्वल टू लगा के और आप, अब आप न्यू लगाओ, न्यू नहीं लगाओगे, इसके बाद आप लगाओगे ये करली ब्रेसेस, और करली ब्रेसेस में आप बता दोगे नंबर्स जो इनकी, जो भी इनके मार्क्स रहने वाले हैं, ठीक है। सपोज करो मेरे पास पाँच स्टूडेंट्स हैं और पाँच स्टूडेंट्स के नाम ये हैं, मार्क्स ये हैं ninety eight, twelve, forty five, twelve, sixty five, इस तरीके से। तो मैंने एक मार्क्स नाम का एरे बना दिया जिसके अंदर ये बच्चे स्टोर्ड हैं, ठीक है, बच्चों के मार्क्स स्टोर्ड हैं इस तरीके से। और इसको आप लोग यूज़ कर सकते हो यहाँ पे यूज़ करने के लिए। सपोज करो कभी आपको प्रिंट करना है marks of let's say zeroth position वाले के मार्क्स कितने हैं, तो बताओ मुझे जीरोथ पोजीशन पे कौन है। जीरोथ पोजीशन पे ये 98 है, राइट। तो यहाँ पे सिर्फ 98 प्रिंट होने वाला है। इसको रन करते हैं तो यहाँ पर 98 प्रिंट हो रहा है, राइट। आपको अगर प्रिंट करना है 1 तो आपको आप पता है क्या प्रिंट होने वाला है, अब आपका 12 प्रिंट होगा इस तरीके से। आपको अगर प्रिंट करना है सपोज करो तो ये आपका होता है zero one two three four। तो अब एक चीज़ और पढ़ लेते हैं कि भैया 4 के बाद वाली चीज़ अगर प्रिंट करने का ट्राई करूँगा तो क्या होगा। अब मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपके पास ना 4 रुपये हैं, मैं आपसे अगर 5 रुपये मांगूँगा तो आप क्या करोगे, परेशान हो जाओगे, राइट। <laughs> आपसे अगर मैं 10 रुपये मांग रहा हूँ, आपके पास 4 ही रुपये, आपके पास 4 ही रुपये हैं, तो कैसे कर लोगे, नहीं कर सकते, राइट। सिमिलर चीज़ यहाँ पे आपके पास 5 स्टूडेंट रखने की जगह है, मैं आपसे छठा स्टूडेंट मांग लेता हूँ तो कैसे कर पाओगे, नहीं कर सकते, राइट। तो सिमिलरली अगर यहाँ पे आप, मैं आपको बोलता हूँ कि let's say array marks के अंदर मैं 8 लिख देता हूँ यहाँ पर कि मुझे तो 8th index पर जो बच्चा है उसके मार्क्स बताओ कितने हैं, तो ऑब्वियसली नहीं बता सकते। तो यहाँ पे क्या होने वाला है भैया, तो यहाँ पे आपको मिलेगा एक एक्सेप्शन। एक्सेप्शन हम पढ़ेंगे आगे, लेकिन एक्सेप्शन बेसिकली एक जावा का एक तरीका होता है आपको बताने का कि कुछ तो दिक्कत हुई है, कुछ तो एरर आया है। यहाँ पर आप पढ़ सकते हो एक्सेप्शन इन थ्रेड मेन, और एक्सेप्शन का नाम क्या है, एक्सेप्शन का नाम है array index out of bound exception. ये बता रहा है कि ये वाली दिक्कत आ गई है आपके कोड के अंदर, इस दिक्कत को ठीक कर लो, ठीक है। तो ये आपका बता रहा है, और उसके साथ में ये आपको एक मैसेज भी दे रहा है कि index eight out of bound for length five, कि आपको लेंथ 5 पता है, आपके एरे की लेंथ 5 है, उसके अंदर आप 8th position का इंडेक्स, इंडेक्स का आप, आ, आ, डेटा रिट्रीव करने का ट्राई कर रहे थे, इसकी वजह से हमने आपको एरर दे दिया है। किस जगह पर एरर दिया है तो ये आपको लाइन भी बता रहा है, लाइन नंबर 21। इस पर क्लिक करोगे तो आप सीधा लाइन नंबर 21 पर भी पहुंच जाओगे, ठीक है। भले किसी भी लाइन पे हो, आप इस पर क्लिक करोगे लाइन नंबर 21 पे आप आ जाओगे। ये दिक्कत है, ये दिक्कत ठीक कर लो यहाँ पे। और हमारे कंपाइलर ने, आपका इंटेलिजेंट ने आपको पहले से हिंट भी दे दिया है, array index is out of bound से पहले बता रहा है कि भाई क्या कर रहे हो यार, ये तो दिक्कत है यहाँ पे, इसको ठीक कर लो, ठीक है। तो यहाँ पे हम 0 से लेकर one two three four, zero one two three four, बस यही चीज़ें डाल सकते हैं, यही नंबर्स डाल सकते हैं, क्योंकि हमारे एरे का जो साइज़ है वो 5 तक है, तो 0 से लेकर 4 तक की इंडेक्स ही सपोर्टेड होंगी इसके अंदर। आप यहाँ पे 4 डालो तो 4 डालोगे तो 65 आपको मिलेगा, ठीक है। 4 डालोगे तो देखो यहाँ पे कोई वार्निंग भी नहीं आई और यहाँ पर 65 भी आपको मिल रहा है, लेकिन इससे बड़ा डालोगे तो आपको मिलेगा array index out of bound exception. ये सिंपल था, ठीक है, क्लियर। इसके बाद अगली चीज़ हम देखते हैं which is called iterating in an array. और यहाँ पर फॉर ईच लूप एक नया कंसेप्ट है जो हम समझ रहे होंगे। बेसिकली अगर आप लोगों को एरे के अंदर, पूरे एरे के अंदर इटरेट करना है, अभी हम क्या कर रहे हैं, अभी हम ये सब कर रहे हैं, ठीक है, जुगाड़ लगा रहे हैं 0 1 2 इस तरीके से।
कभी आपको पूरे के पूरे एरे के अंदर जितने भी लोग हैं सपोज़ करो आप नेम स्टोर कर रहे हो, राइट। यहाँ पर मैंने मार्क्स स्टोर कर लिया, इंट वगैरह तो आपने देख ही लिया, लेकिन सिर्फ इंट ही नहीं यार, यहाँ पे आप कोई भी डेटा टाइप बताओ और उस टाइप का डेटा स्टोर कर रहे हो। सपोज करो मैं नेम स्टोर कर रहा हूँ और सारे के सारे नेम्स के अंदर मुझे एक बार इटरेट कर रहे हैं, ठीक है। नेम्स के लिए स्ट्रिंग बनेगा यहाँ पर, स्ट्रिंग को हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। पहले हम पहले फंक्शन की बात कर लेते हैं, फंक्शन क्या होगा उसके बाद हम स्ट्रिंग भी पढ़ रहे होंगे। लेकिन स्ट्रिंग का एरे बनाना है, सपोज करो नेम्स नाम का एरे है और उसके अंदर मैंने बहुत सारे नेम्स स्टोर कर रखे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने चार बच्चों के नेम स्टोर कर रखे हैं और मुझे एक एक करके ऐसे प्रिंट नहीं करने, मुझे तो लूप लगाने हैं इनके अंदर, क्योंकि हमने पढ़ा है भैया लूप तो बड़े काम का होता है, लूप के अंदर ऐसे रिपीटेटिव काम जो है बड़े आराम से हो जाते हैं, ठीक है। बार बार आपको रिपीट नहीं करनी पड़ती चीज़ें, ऑटोमेट हो जाती हैं, ठीक है, ऑप्टिमाइज हो जाती हैं, ऑटोमेट तो नहीं, ऑप्टिमाइज हो जाती हैं। तो ऐसा कुछ करना तो कैसे कर सकते हैं, तो नॉर्मल फॉर लूप तो आप लगा ही सकते हो। फॉर लूप लगाने के लिए क्या करना होता है, for I hit tab for int I equals to zero, कितनी बार ये लूप चलना चाहिए, तो जब तक एरे के एलिमेंट खत्म ना हो जाए तब तक लूप चलना चाहिए, ठीक है। हमें सारे के सारे एरे के एलिमेंट प्रिंट करने हैं, तो जब तक एरे के अंदर सारे एलिमेंट कवर ना हो जाए तब तक लूप चला दो। तो इसका मतलब हमें लूप चलाना पड़ेगा जितनी इस एरे की लेंथ है। लेंथ कैसे निकलती है, मैंने आपको बताया था नेम्स डॉट लेंथ करके, ठीक है, नेम्स डॉट लेंथ करके हमारी लेंथ निकल गई। उसके बाद अगर आपको ये प्रिंट करने हैं सारे के सारे नेम्स अगर आपको प्रिंट करने हैं, सपोज करो कि नेम is, उसके बाद प्लस लगा के मैं यहाँ पर लिखूंगा नेम्स, ठीक है। ये नेम्स एक्सेस करने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पर names zero, names one, names two इस तरीके से लिखते हैं, राइट। नेम जीरो लिखोगे तो नेम जीरो प्रिंट हो जाएगा। अभी मैं चलाऊंगा इसको तो सिर्फ हमारा जीरो पोजीशन पर जो नेम है which is Ram, यही आप लोगों का चार बार प्रिंट हो जाने वाला है, ठीक है। देखो रन करता हूँ इसे, तो ये name is Ram, name is Ram चार बार प्रिंट हो गया। क्यों? क्योंकि मैं जीरो वाले नेम को बार बार प्रिंट करा रहा हूँ। अगर मैं यहाँ पे जीरो की जगह कर दूंगा वन, तो अब वन वाला नेम जो है, जो कि है हरीश, ये चार बार प्रिंट होने वाला है। आप बोलोगे नहीं भैया मुझे तो सबके नाम प्रिंट कराने हैं, तो मैं बोलूँगा देखो आपकी जो आई की वैल्यू है वो जीरो से लेकर फोर तक जाने वाले, सॉरी थ्री तक जाने वाले, जीरो वन टू थ्री, ठीक है। ये आई का जो लूप है आपका लेस देन फोर तक चलेगा, थ्री is less than four, तो तब तक चलने वाला है ये। तो यहाँ पे आप आई डाल सकते हो इस तरीके से, आपने यहाँ पे आई डाल दिया तो अब क्या होगा, आपके जो जितने भी नेम्स हैं, पहले नेम जीरो, फिर नेम वन, फिर नेम टू, फिर नेम थ्री, इस तरीके से प्रिंट होने वाला है। रन करते हैं तो आप देखोगे नेम जीरो क्या है, नेम जीरो है राम, नेम वन क्या है हरीश, नेम टू क्या है करण, उसके बाद नेम थ्री क्या है मोंटी, और आपका लूप खत्म हो गया। तो इस तरीके से आप ग्रेसफुली इटरेट कर पाते हो एक एरे के अंदर। इसके बाद आप इसके अंदर कुछ भी कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है नेम is करके मैंने यहाँ पर चीज़ें अपेंड कर दिया, राइट। इसके बाद आप कुछ भी कर सकते हो क्योंकि आप एरे के अंदर आराम से इटरेट कर पा रहे हो। लेकिन एक ये तो नॉर्मल फॉर लूप हो गया, लेकिन जो मैंने आपको बताया था एक कंसेप्ट होता है फॉर ईच लूप का भी, जरा ये समझ लेते हैं। तो फॉर ईच लूप आपका मोस्टली एरेज के अंदर लगता है, ठीक है। एरेज के अंदर आप लगाते हो इसको, बेसिकली इटरेबल, इटरेबल जो चीज़ें होती हैं उनके अंदर आप लगाते हो। इटरेबल चीज़ें वो होती है जिनके अंदर आप इटरेट कर सकते हो, ठीक है। Array is one of those things जिसके अंदर आप इजीली इटरेट कर सकते हो। तो क्या करते हैं, इसका सिंटैक्स ऐसा होता है, पहले आप लगाते हो फोर, और फॉर के बाद आप लगाओगे इंट टाइप का एरे आपका, तो इंट, उसके बाद वेरिएबल नेम क्या देना चाहते हो आप उसको, एक टेम्पररी वेरिएबल नेम, तो आ, मैं नाम दे दूंगा उसको नेम, क्योंकि मैं नेम रखने वाला हूँ इसके अंदर, राइट, वेरिएबल नेम। किसके अंदर इटरेट कर रहे हो? नेम्स के अंदर इटरेट कर रहा हूँ। तो अब आप इस तरीके से इटरेट कर सकते हो और आपको हर इटरेशन के अंदर जो नाम होगा वो इसके अंदर मिल जाएगा, इस वेरिएबल के अंदर। तो आप यहाँ पे एस आउट कर सकते हो। एस आउट लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे, वैसे बेसिकली ये system dot out dot println होने होना चाहिए, लेकिन मैं यहाँ पे एस आउट लिख दे रहा हूँ, आपको समझ में आ जाना चाहिए। एस आउट क्या है? एस आउट है system dot out dot println, ठीक है, प्रिंट करने के लिए काम में आता है ये। तो इस तरीके से आप फॉर ईच लूप बना सकते हो। फॉर ईच लूप के अंदर आप लोगों को आई एक variable int i equals to zero ये सब नहीं करना पड़ता, ठीक है, ये अपने आप ही आपका इटरेट कर देता पूरे के पूरे एरे के अंदर। और ये एक ऑप्टिमाइज वे है, अगर आप लोगों को पता है कि पूरे के पूरे एरे में इटरेट करना ही है तो this is a better way जो कि मैं ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ। तो इसको अगर आपको करना है तो कैसे करोगे, तो मैं यहाँ पे आता हूँ, लिखूंगा फॉर, उसके बाद क्योंकि मेरा एरे जो है वो स्ट्रिंग टाइप का है, एक सेकेंड, मैंने यहाँ पे इंट टाइप का लिख दिया, right, this is wrong, int type का नहीं है, हमारा जो एरे है वो स्ट्रिंग टाइप का है, तो मैं इसको हटाता हूँ। तो स्ट्रिंग लिखेंगे यहाँ पर। तो जिस भी टाइप का आपका ये है, जिस भी टाइप का आपका ये है, उसी टाइप का आपको यहाँ पर वेरिएबल इनिशियलाइज करना पड़ेगा, सॉरी डिक्लेयर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम आएंगे फॉर ईच लूप के अंदर, हमारा स्ट्रिंग टाइप का एरे है तो स्ट्रिंग नाम का एक वेरिएबल हम यहाँ पर डिक्लेयर कर देंगे। कुछ भी नाम रख सकते हो, मैं यहाँ पर नेम रख देता हूँ। यूजुअली होता है क्या, कन्वेंशन ये होता है कि आप अगर एरे बना रहे हो तो एरे को आप बनाओगे प्लूरल नेम के साथ, जैसे नेम्स बनाया है हमने, मार्क्स बनाया है, वैसे एज को हमें एज नहीं बनाना चाहिए था, एजेस बनाना चाहिए था, लेकिन ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। नेम्स बनाया है, आ, तो नेम्स के अंदर सिंगुलर क्या है, नेम है, तो आपने यहाँ पर सिंगुलर चीज़ रखी है और यहाँ पे आपने प्लूरल चीज़ लगा दी। तो for every name in names, इसको आप इस तरीके से पढ़ सकते हो, या फिर for each name in names do this. क्या करना है, ये करना है कि फॉर ईच, और यहाँ पे आप सिंपल लिखोगे नेम। अब आप यहाँ पे ये नेम्स यूज़ नहीं करोगे, अब आप यहाँ पे ये वाला वेरिएबल जो आपने बनाया ना नया वेरिएबल, ये यूज़ करोगे और हर इटरेशन में इसकी वैल्यू चेंज होती रहेगी। आप रन करके देखो क्या होने वाला है। तो पहले तो ऊपर वाला लूप चल जाएगा, एक बार ऊपर वाला लूप चल गया, उसके बाद एक बार नीचे वाला लूप भी चल गया। ये हमारा फॉर ईच वाला लूप है। इसको जरा समझते हैं ठीक से कि फॉर ईच वाले लूप के अंदर हो क्या रहा है भैया। तो बहुत ही सिंपल है, वैसे तो बहुत कुछ खतरनाक नहीं हो रहा है यहाँ पर। तो आप समझो कि आप लोगों का ये फॉर ईच लूप क्या करता है, शुरू एक एक करके चलता है। तो पहले तो यहाँ आएगा और नेम नाम दे देगा इसको, बोल देगा कि नेम जो है वो नेम की वैल्यू है राम, ठीक है, नेम के अंदर राम आ चुका है। तो अब आप इस नेम के साथ कुछ भी कर लो। तो आप क्या करना चाहते हो, आप तो बस प्रिंट करना चाहते हो, तो आपने यहाँ पर राम प्रिंट कर दिया एक बार। उसके बाद अगली इटरेशन में क्या होगा, अगली इटरेशन में यहाँ से हट के यहाँ आ जाएगा, तो नेम आ जाएगा अब यहाँ पर।
और यहाँ से अब जा, जा चुका है नेम। तो अब नेम की वैल्यू क्या है, अब अगली इटरेशन में नेम की वैल्यू हरीश हो चुकी है। तो आप क्या करना चाहते हो, अगेन प्रिंट ही करना चाहते हो तो ठीक है हरीश प्रिंट कर दो आप। इस तरीके से आप सारी सारे प्रिंट कर दोगे तो आप लोगों को ये फॉर लूप वगैरह बनाने की जरूरत नहीं है, आप लोगों को ये लेंथ वगैरह करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ये सब करने की जरूरत नहीं है। तो आप दोनों में से कुछ भी यूज़ कर सकते हो। मैं मोस्टली ये यूज़ कर रहा हूँ अगर मुझे पहले से पता है कि मुझे सारी के सारी वैल्यू में इटरेट करना एक बार, तो it is a better way to use a for each loop, ठीक है। तो आप समझ में आ रहा होगा फॉर ईच लूप पहले मैं नहीं समझा सकता था फॉर ईच लूप लूप्स के साथ, because it makes much more sense with arrays. तो एक बार एरेज की नॉलेज कंफर्म हो गई है तो हम फॉर ईच लूप समझ सकते हैं, and this is how for each loop works. इसके अलावा फॉर ईच लूप को हम आगे भी देख रहे होंगे कलेक्शन फ्रेमवर्क के अंदर, जब हम कलेक्शन फ्रेमवर्क समझ रहे होंगे कि आप कैसे मल्टीपल कलेक्शंस के अंदर फॉर ईच लूप लगा सकते हो, ठीक है। तो this is how you use for each loop. अब जरा कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। तो सपोज करो क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि आप लोगों को मैंने कुछ नंबर्स दे रखे हैं और आपको उन नंबर्स का सम बताना है। वो नंबर्स आप लोगों को एरेज में स्टोर करके दे रखे हैं, तो आप लोगों को उनका सम बताना है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत खतरनाक नहीं है, ठीक है। एक काम करते हैं, इसके लिए हम एक नई फाइल बना लेंगे और new class problems on arrays. इसके अलावा काफ़ी कुछ अभी हम और भी देखेंगे एरेज के अंदर, ठीक है, लेकिन अभी फ़िलहाल बहुत बेसिक क्लास है ये, तो बेसिक की बात करने वाले हैं, लेकिन एरेज का यूज़ बहुत ज़्यादा हैविली यूज़ कर रहे होंगे हम इस पूरे प्रोग्राम के अंदर, ठीक है। तो सपोज करो आपको मैंने कुछ नंबर्स दे दिए हैं, इंट नंबर्स, और इनको मैंने यहाँ पर इस तरीके से इनिशियलाइज भी कर दिया। सपोज करो यही नंबर है आपके, और आपको बताना है इन नंबर्स का सम। तो कैसे बताओगे? तो एक तरीका तो ये है कि ठीक है कैलकुलेटर में बैठे इनको जोड़ने और जोड़ दिया आप लोगों ने, नहीं ऐसे नहीं बताना, आप लोगों को प्रोग्राम लिखना है प्रॉपर इसका। तो वो हम बना सकते हैं बड़े ईजिली। वो हम बनाएंगे फॉर लूप की हेल्प से। कैसे बनाएंगे? एक पहले हम बनाएंगे इंट सम, जिसको हम इनिशियलाइज करेंगे जीरो से, और इस सम के अंदर फाइनली आप देखोगे सभी नंबर्स का सम ऐड होके आने वाला है। उसके बाद हम चलाएंगे एक for each loop, for every number, for int number in numbers, for every number in numbers do what, do this sum plus equals to number. थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है कि भैया ये क्या कर दिया आप लोगों ने, लेकिन अभी समझेंगे इसको, ठीक है, अच्छे से। उसके बाद आप इस नंबर को यहाँ पर प्रिंट कर सकते हो सम को, तो सम इज, यहाँ पर सम प्रिंट कर देते हैं, इसको एक बार रन करते हैं तो आप देखोगे ये काम करेगा। और यहाँ पर इसने सम 124 ला के दे दिया। आप इन सबको सम करोगे तो 124 ही आने वाला है। लेकिन भैया ये हुआ क्या, ये आपने यहाँ पे क्या कर दिया? तो बहुत ही सिंपल चीज़ है, बहुत ज़्यादा कुछ खतरनाक हुआ नहीं यहाँ पर। ज़रा समझेंगे ठीक से कि यहाँ पे हुआ क्या है। सबसे पहले हमने यहाँ पर नंबर्स लिए, एक सम नाम का वेरिएबल लिया है। उसके बाद हम एक एक करके जा रहे हैं हर एक नंबर में। तो शुरुआत में हम तो यहाँ पर हैं 23 पे, तो हमारे सम के अंदर हमने क्या किया, sum plus equals to number, इसका मतलब sum equals to sum plus number, right. ये शॉर्ट हैंड तरीका होता है, ये हम सबको पता है।
ये शॉर्ट हैंड तरीका होता है लिखने का। Sum equals to sum plus number. इसका मतलब पहले आपने सम पहले ज़ीरो था, राइट, तो ज़ीरो प्लस नंबर क्या है, नंबर है ट्वेंटी थ्री, तो वैल्यू क्या आती है ट्वेंटी थ्री, तो आपके सम के अंदर ट्वेंटी थ्री स्टोर हो गया। पहली इटरेशन में आपके सम के अंदर ट्वेंटी थ्री स्टोर हो गया। अगली इटरेशन में ये यहाँ पहुँच जाएगा ट्वेल्व पे, तो उसके बाद उस टाइम पे क्या होगा, तो सम के अंदर ऑलरेडी क्या है, सम के अंदर ऑलरेडी है ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री के अंदर आपने ट्वेल्व ऐड कर दिया इस तरीके से अगली इटरेशन में, तो आपका ट्वेंटी थ्री प्लस ट्वेल्व कितना हो गया, five and three, thirty five. तो अब आपके सम के अंदर थर्टी फाइव है सेकंड इटरेशन में। उसके बाद वाले इटरेशन में आपका थर्टी फाइव में सिक्स ऐड हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका फोर्टी वन। उसके बाद वाले इटरेशन में आपका फोर्टी वन में सेवन ऐड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका फोर्टी एट। इस तरीके से आप करते चलोगे तो फाइनली सम के अंदर स्टोर हो जाएगा आपका वन ट्वेंटी फोर, और आपका फाइनली सम यहाँ पर वन ट्वेंटी फोर प्रिंट हो जाएगा, ठीक है, जो आपने यहाँ पे किया है। इस तरीके से आप लोगों का इस सम वाला लूप काम कर रहा है, सम वाला कोड काम कर रहा है। तो ये मैंने लिखा है फॉर ईच लूप से, आप एक बार ट्राई करो इसको फॉर नॉर्मल वाले लूप से, ठीक है, आई वाले लूप से एक बार ट्राई करके देखना कैसे काम करता है। मैंने तो यहाँ पर फॉर ईच लूप यूज़ किया है, लेकिन नॉर्मल वाला नहीं होता जिसमें for int I equals to zero, I less than numbers dot length I plus plus, उस वाले लूप के हेल्प से भी करने का ट्राई करना है इसको। तो ये तो सिंपल था सम निकालने वाला। अम, अब सपोज करो मैं बोलता हूँ आपको अगला क्वेश्चन कि ये जितने भी नंबर्स हैं इनमें से सबसे छोटा नंबर बताओ, सबसे छोटा नंबर रिटर्न करो, तो वो कैसे करोगे आप? तो बहुत ही सिंपल है ये भी, अगेन इसको हम कर सकते हैं फॉर ईच लूप की हेल्प से। तो ये तो सम निकालने वाला था, इसको मैं कर देता हूँ कमेंट। हम सबसे छोटा नंबर निकालने वाला कोड करते हैं, तो उसके लिए मैं एक अगेन एक वेरिएबल बनाऊंगा, क्योंकि फाइनल आपको कुछ रिटर्न करना है, राइट, फाइनल आपको कुछ प्रिंट करना है, तो उसको हम बाहर बना लेते हैं इस तरीके से। तो पहले हमें सम बनाए यहाँ पे, क्योंकि सम हमें प्रिंट करना है, सम हमें रिटर्न करना है। इस बार हमें मिनिमम नंबर रिटर्न करना है या फिर मिनिमम नंबर प्रिंट करना है। तो अगेन एक वेरिएबल बना लूँगा मैं जिसका नाम होगा मिन, और इस मिन को मैं स्टार्ट कहाँ से करूँगा, ये एक क्वेश्चन है, इस मिन को मैं स्टार्ट कहाँ से करूँ? क्या मैं इस मिन को जीरो से स्टार्ट करूँ? अगर मैं इस मिन को जीरो से स्टार्ट करूँ तो दिक्कत क्या होगी, मैं आपको बताऊँगा। चलो एक बार इस फिलहाल इस मिन को हम जीरो से स्टार्ट कर लेते हैं। उसके बाद मैं बोलूँगा सुनो, फॉर ईच लूप लगाना है हमें, ठीक है। फॉर ईच लूप के लिए एक और ये भी चीज़ है कि for every number in numbers and hit tab, और इस तरीके से आप फॉर ईच लूप जो इन्होंने टेम्पलेट दे रखा है उसकी हेल्प से भी कर सकते हो। एक चीज़ और है, इंटेलिजे के अंदर आप चाहो तो खुद के भी टेम्पलेट बना सकते हो, काफ़ी कूल कूल, लेकिन यहाँ पर छोटे मोटे प्रोजेक्ट्स में वो काम के नहीं होते। आप जब एंड्रॉइड स्टूडियो वगैरह कर रहे हो, बड़े प्रोजेक्ट बड़े लेवल पर काम कर रहे हो, जिसके अंदर आपको दिखता है कि ये चीज़ें मैं बार बार लिख रहा होता हूँ, तो इंटेलिजे के अंदर सपोर्ट है खुद के छोटे छोटे टेम्पलेट बनाने का भी, ठीक है। लेकिन वो सब हम नहीं देख रहे होंगे यहाँ पर, बस मैंने आपको पता है जो कि आप एक्सप्लोर कर सकते हो चाहो तो। अगेन, तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, अगर हमारा नंबर, अगर ये वाला जो करंट नंबर है, अगर ये छोटा है मिन से, तो मैं मिन को अपडेट कर दूंगा, मिन बोल दूंगा नंबर हो गया मिन। तो ये तो मैंने कुछ कोड कर दिया, I think समझ में नहीं आया होगा, लेकिन एक बार जरा इसे समझेंगे, ठीक है। पहले मैं इसे प्रिंट करके दिखाता हूँ आपको। S out minimum is min, इसे रन करते हैं और हम देखेंगे यहाँ पे वैसे ज़ीरो प्रिंट होने वाला है, भैया जीरो कहाँ से आ गया? जीरो तो इनमें से कुछ भी नहीं है, एक भी नंबर जीरो नहीं है, तो जीरो कैसे मिनिमम प्रिंट हो गया? हमें तो इसमें से सबसे छोटा number which is two, right, two print होना चाहिए था, तो टू प्रिंट क्यों नहीं हुआ? तो मैं बोलूँगा देखो दिक्कत है, दिक्कत आपकी यहाँ पर इनिशियलाइजेशन में ही है कि आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, आपने जीरो से इनिशियलाइज कर दिया जो कि सबसे छोटा नंबर है। आपने बोल दिया कि मेरे पास सबसे छोटा नंबर तो ऑलरेडी प्रेजेंट है, तो इनमें से अब छोटा कौन सा होगा बताओ। तो सबसे छोटा नंबर आप ऑलरेडी लेके बैठे हो, तो आपको उससे ज़्यादा छोटा नंबर कैसे मिल सकता है, राइट। तो यहाँ पे आप इसको जीरो मत करो, यहाँ पे एक बहुत बड़े नंबर से इनिशियलाइज कर दो। जितना बड़ा नंबर यहाँ पर भी प्रेजेंट नहीं है, ठीक है, इतने बड़े नंबर से इनिशियलाइज कर दो। तो बोलोगे भैया इतना बड़ा नंबर कौन सा हो सकता है यहाँ पर, तो कोई भी बड़ा नंबर नहीं दिख रहा, मुझे पहले से कैसे पता होगा कौन सा सबसे बड़ा नंबर है। तो इंट के अंदर ना लिमिट आपको दे रखी होती है, इंट के अंदर एक इंटीजर नाम की रैपर क्लास होती है, इन सबको हम बाद में देखेंगे वैसे रैपर क्लासेस वगैरह क्या होती हैं, लेकिन इसके अंदर एक मैक्स वैल्यू होता है और इस मैक्स वैल्यू के अंदर एक नंबर ऑलरेडी स्टोर्ड है जो कि इंट के इंट का सबसे बड़ा नंबर होता है। यहाँ पर देखो क्या लिखा हुआ है, पब्लिक स्टैटिक फाइनल इंट, ये सब तो मत देखो, लेकिन मैक्स वैल्यू के अंदर देखो क्या स्टोर्ड है, इसके अंदर ये नंबर स्टोर्ड है। आप अगर इसे प्रिंट करा के देखना चाहोगे तो आप यहाँ पर प्रिंट करा सकते हो, S out integer dot max value, और इसको जरा प्रिंट करके देखते हैं क्या होता है। तो सबसे बड़ा नंबर जो इंट के अंदर जो सबसे बड़ा नंबर आ सकता है which is this two into ten power nine something, ये नंबर है आपका, और ये इंट के अंदर आने वाला सबसे बड़ा नंबर है। तो ये मैंने स्टोर कर लिया इस बार, ठीक है। और आप इस बार देखो मिनिमम इज़ टू सही से प्रिंट हो रहा है। तो ये कैसे काम किया भैया ये समझा दो, ये काफ़ी कमाल का है, ठीक है। ये थोड़ा सा समझने में मज़ा आएगा आपको। तो एक काम करते हैं, इस चीज़ को मैं यहाँ से हटा के नीचे लिख देता हूँ इस तरीके से, ऊपर भी रहने देते हैं इसको और ऊपर वाले को मैं कमेंट कर देता हूँ। लेकिन तो अब जरा समझेंगे ये कैसे काम किया, ठीक है। थोड़ा ध्यान देंगे इसको अच्छे से क्योंकि ये थोड़ा सा बढ़िया कंसेप्ट है। तो हो क्या रहा है यहाँ पर, आपके मिन के अंदर एक बहुत बड़ा नंबर स्टोर्ड है। मिन के अंदर सपोज करो ये नंबर है, ठीक है, which is two into ten power nine. वैसे तो ये नहीं है एग्जैक्ट, टू के बाद बहुत सारे नौ बाद जीरो नहीं है, ये नंबर है, लेकिन हाँ ये ऐसे ही बोल देते हैं इसको, ठीक है, कि यही नंबर है। उसके बाद हमारा लूप चल रहा है और हमने चेक किया कि जो करंट नंबर है which is twenty three, क्या ये छोटा है मिन से? तो हाँ ऑब्वियसली कोई भी नंबर होगा वो छोटा ही होगा इससे, क्योंकि आपने जो एरे बनाया है वो इंट का एरे बनाया है और हमने इंट के अंदर का जो सबसे बड़ा नंबर है उससे इनिशियलाइज कर दिया इसको। तो कोई भी नंबर होगा आपके पास वो इससे तो छोटा ही रहने वाला है। तो पहली बारी में क्या हो गया, आपका जो ये मिन है वो चेंज हो जाएगा, मिन चेंज होकर हो जाएगा ये कि if number which is twenty three, क्या ट्वेंटी थ्री छोटा है इससे two into ten power nine से? तो हाँ ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी, ये हर केस में ट्रू होगी पहली बारी में। तो, तो हमारे मिन की वैल्यू पहली बारी में हो चुकी है ट्वेंटी थ्री, ये हमने लिख दिया। अब हम अगला कंपेयर करेंगे, अब हमारा जो नंबर है अगला है ट्वेल्व, राइट। तो ट्वेल्व क्या छोटा है मिन से? मिन के अंदर क्या है इस पर? मिन के अंदर ट्वेंटी थ्री है, तो ट्वेल्व छोटा है ट्वेंटी थ्री से, हाँ ट्वेल्व छोटा है ट्वेंटी थ्री से। तो अगला हमें छोटा नंबर मिल चुका है which is again not twenty three but it is twelve.
ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये लूप चलता रहेगा। अब अगली बारी में क्या होगा, अगली बारी में देखो क्या होगा। हमारे मिन के अंदर क्या है, मिन के अंदर हमारा ऑलरेडी स्टोर्ड है ट्वेल्व और अगला नंबर आपको मिलता है सिक्स। तो आ, क्या सिक्स छोटा है ट्वेल्व से? तो हाँ, अगेन ये वाली कंडीशन भी ट्रू हो जाती है, तो अगेन मिन की वैल्यू अपडेट हो जाएगी, मिन की वैल्यू ट्वेल्व से हटके हो जाएगी, मिन की वैल्यू सिक्स, राइट। मिन के अंदर हमने नंबर डाल दिया which is six. उसके बाद आप अगेन आगे जाओगे, लेकिन अब कुछ अलग होने वाला है, ठीक है। मिन के अंदर ऑलरेडी क्या स्टोर्ड है, मिन के अंदर सिक्स है, ठीक है। मिन के अंदर ये सब स्टोर नहीं है, मिन के अंदर फिलहाल अभी सिक्स स्टोर्ड है, ये याद रखना हमें। और अब हमारा जो नंबर है वो आ गया सेवन। तो नंबर सेवन है, क्या सेवन छोटा है सिक्स से? तो आप बोलोगे नहीं, सेवन छोटा नहीं है सिक्स से। इसका मतलब हमें मिन को अपडेट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमें मिन से छोटा नंबर नहीं मिला है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर मिनिमम नंबर निकाल पाते हो, क्योंकि आपको मिन से छोटा नंबर अभी तक नहीं मिला है। तो ये नंबर है seven, seven is not smaller than six, तो आप इस इफ कंडीशन में नहीं जाओगे और आप अगले नंबर पर चले जाओगे। अगला नंबर है फिफ्टीन, अगेन फिफ्टीन के साथ यही होने वाला है, ठीक है। अगेन फिफ्टीन के साथ यही होने वाला है कि नंबर आ गया फिफ्टीन और मिनिमम क्या है, मिनिमम है सिक्स। तो क्या ये कंडीशन ट्रू है? ये कंडीशन ट्रू नहीं है, तो आप यहाँ पर भी कुछ नहीं करोगे और आप अगले नंबर पर चले जाओगे which is three. अब जब थ्री पे आप जाओगे तो क्या होगा, जब आप थ्री पे जाओगे तो आपका जो नंबर है वो तो है थ्री, राइट, ये नंबर आपका थ्री है, लेकिन मिनिमम क्या है, मिनिमम है सिक्स। तो क्या थ्री छोटा है सिक्स से? आप बोलोगे हाँ भैया थ्री तो छोटा है सिक्स से, तो आपका मिनिमम अब अपडेट हो जाएगा, और होना भी चाहिए क्योंकि आपको और छोटा नंबर मिल चुका है, तो आपका मिनिमम सिक्स नहीं है, मिनिमम आपका थ्री हो चुका है। उसके बाद आपको टू मिलेगा, तो आप बोलोगे क्या टू छोटा है थ्री से? तो अगेन ये कंडीशन ट्रू होगी, तो मिनिमम आपका थ्री से हो जाएगा टू। उसके बाद अगला नंबर मिलेगा आपको फिफ्टी सिक्स, तो आप चेक करोगे आप फिफ्टी सिक्स छोटा है टू से, आप बोलोगे नहीं, तो आपका ये मिनिमम जो है वो टू ही रह जाएगा, और आपका जब पूरा लूप खत्म हो जाएगा तो मिनिमम इज टू प्रिंट हो जाएगा। इस तरीके से आप सबसे छोटा नंबर बता पा रहे हो, ठीक है। I think समझ में आया होगा। अगर कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है ये कोड, अगर समझ में नहीं आ रहा है तो एक बार दोबारा से देखना इस कोड को। एक बार जो मैंने अभी एप्लीकेशन बता दिया आपको, पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन दिया है, इस एक्सप्लेनेशन को दोबारा से समझने का ट्राई करना, दोबारा वीडियो देखना, तब आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। वैसे बहुत कॉम्प्लिकेटेड है नहीं यहाँ पे कुछ। और इसी चीज़ को एक बार आप फॉर आई वाले लूप से बनाने का ट्राई करना, जिसके अंदर आई इक्वल्स टू जीरो वाला लूप बनाते हैं जो, उससे भी करने का ट्राई करना। एंड then इसके बाद एक छोटा सा homework which is find the maximum number, ये करने का ट्राई करना कि मैक्सिमम नंबर बता सकते हो आप। आप लोगों ने मिनिमम नंबर बता दिया, सिमिलरली आप मैक्सिमम नंबर भी बता सकते हो बड़े आराम से। उस केस में बस मैं एक छोटा सा हिंट देता हूँ यहाँ पे कि ये जो बनेगा ना आपका मैक्स वेरिएबल जो बनेगा उस केस में, वो मैक्स वेरिएबल यहाँ पे कुछ अलग होगा। वो क्या होगा वो जरा सोचने का ट्राई करना, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फॉर ईच लूप, और हमने कुछ एग्जाम्पल्स भी देख लिए फॉर ईच लूप के साथ। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं एरे के अंदर, और अब Multidimensional एरे की बात कर लेते हैं कि एरे अभी तक हमने जो देखा था वो सिंगल डायमेंशन में था। सिंगल डायमेंशन मतलब एक ही लाइन में चलता जा रहा है इंसान, ठीक है। सिंगल डायमेंशन, ये सारे एरे जो थे आपके सिंगल डायमेंशन के थे, राइट। आपने जो भी देखा कि आप सिर्फ एक ही डायरेक्शन में जा सकते हो, लेकिन आपको अगर दो डायरेक्शन में एरे चाहिए या फिर आप लोगों को एक मैट्रिक्स बनाना है, नाइन टेंथ में पढ़ते थे राइट, इस तरीके से मैट्रिक्स, कि अब आपको यहाँ पर दो डायमेंशन में डेटा स्टोर करना है या फिर दो में भी नहीं आपको थ्री डायमेंशन में डेटा स्टोर करना है, तो आपको मैं थ्री डायमेंशन एरे भी बताऊंगा जिसमें कुछ इस तरीके से आप लोगों का सपोज करो रूबिक्स क्यूब बन गया, ठीक है, मैंने तो कुछ गंदा सा बना दिया, लेकिन थ्री डायमेंशनल डेटा स्टोर करना है। फोर डायमेंशनल जो कि मैं यहाँ पर बना भी नहीं सकता <laughs> जो कि मैं दिखा भी नहीं सकता, लेकिन ऐसा कुछ भी स्टोर करना तो वो भी आप कर सकते हो विथ Multidimensional array. लेकिन पहले हम बात करते हैं टू डायमेंशनल की, ठीक है, उसी में चीज़ें कॉम्प्लिकेट हो जाती हैं थोड़ी सी। तो इस तरीके से आप लोग टू डायमेंशनल डेटा स्टोर कर सकते हो और उसको बनाने का क्या तरीका होता है, उसको कैसे इनिशियलाइज करते हैं। तो अगेन किस टाइप का बनाना है, सपोज करो इंट टाइप का बनाना है, इंट। उसके बाद किस नाम का बनाना है, सपोज करो ए नाम का बनाना है। उसके बाद टू डी एरे है तो टू डी एरे के लिए दो बार ये लिखना पड़ेगा आपको। टू डी एरे के लिए आपको दो बार स्क्वायर ब्रैकेट लगाने होते हैं, इक्वल्स टू न्यू इंट, उसके बाद अगेन दो बार ये लगाना पड़ेगा। लेकिन इस बार आप यहाँ पर साइज बताओगे, तो पहले आप बताओगे कितनी इसके अंदर रोज़ होने वाली हैं, ठीक है, ये जो चीज़ है ये रोज़ है, तो कितनी रोज़ होंगी, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हो तीन रोज़ है तो थ्री रोज़, तो यहाँ पर लिखोगे आप थ्री रोज़। कितने कॉलम्स हैं, एक दो तीन चार कॉलम है, तो यहाँ पर लिखोगे आप चार। तो इस तरीके से आप लोग एरे इनिशियलाइज कर रहे होगे। इसको हम आ, कहते हैं two D array. This is your two D array. Two D array कह लो या फिर कह लो मैट्रिक्स, एक ही बात है। टू डी एरे कह लो या फिर मैट्रिक्स कह लो, एक ही बात है। इस तरीके से आप लोगों का टू डी एरे इनिशियलाइज होता है और यहाँ पे हमने डिक्लेयर भी कर दिया। तो अब हो क्या रहा है, three into four twelve size का एरे, टू ट्वेल्व साइज का स्पेस एलोकेट हो जाने वाला मेमोरी के अंदर आपके लिए। तो यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाई बाय फोर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर टोटल ट्वेल्व पोजीशन है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है, ट्वेल्व नंबर्स आप लोग स्टोर करने वाले हो। तो आप लोगों के लिए मेमोरी के अंदर ट्वेल्व जगह खाली हो जाएंगी, ये आपकी ट्वेल्व जगह खाली हो जाएंगी और इनके अंदर आप नंबर स्टोर कर रहे होगे। लेकिन मेमोरी के अंदर तो वो लाइन से स्टोर हो रहे होंगे, लेकिन स्टिल आप उनको इस तरीके से डिपिक्ट कर सकते हो, इस तरीके से एक्सेस कर सकते हो कि आपको लगेगा कि मैंने तो टू डी एरे स्टोर किया हुआ है जिसके अंदर तीन रोज हैं और चार कॉलम्स हैं, ठीक है। अब जरा समझते हैं ये सब कैसे काम कर रहा है, अंडर the hood क्या चीज़ें चल रही है, ये समझने का ट्राई करते हैं। तो सपोज करो इस बार हम एग्जांपल लेते हैं ऐसा कि हमारे पास ना एक बच्चे के सिर्फ एक सब्जेक्ट के मार्क्स नहीं, एक बच्चे के तीन सब्जेक्ट के मार्क्स स्टोर करने हैं आप लोगों को। तो बच्चा नंबर ज़ीरो के हमें तीन सब्जेक्ट के मार्क्स स्टोर करने हैं, which is English, science और मैथ, इस तरीके से। तो बच्चा रोल नंबर जिसका ज़ीरो है उसके मेरे इंग्लिश में मार्क्स है सपोज करो forty two, twelve, ninety eight. फिर बच्चा नंबर वन जिसका रोल नंबर वन है उसके इंग्लिश में मार्क्स है let's say ninety eight, यहाँ पर इसके मार्क्स आ गए let's say fourteen, यहाँ पर आ गए इसके ट्वेंटी टू।
इस तरीके से आप लोगों को ये स्टोर करना है। तो समझ में आ रहा है सिनेरियो किस कब आपको एक टू डी एरे की जरूरत होगी, जब आपको इस तरीके से मल्टीपल रोज और उसके अगेंस्ट मल्टीपल कॉलम्स बन रहे हैं, उस टाइम पे आपको एक टू डी एरे की जरूरत होती है, क्योंकि यहाँ पर जो डेटा है वो आपको दिख रहा है कि बड़े आराम से एक टू डी फॉर्मेट के अंदर स्टोर किया जा सकता है, राइट। आप इस तरीके से मल्टीपल कॉलम्स बना सकते हो, इस तरीके से आप लोग की मल्टीपल रोज बन जाएंगी और हर रो के अंदर एक नए नए रोल नंबर का डेटा स्टोर हो सकता है। तो इस तरीके से आप लोग एक टू डी एरे बनाओगे। तो टू डी एरे ये वाला कैसे बनाओगे ज़रा समझते हैं। इसके लिए हम आएंगे अपने कोड के अंदर और यहाँ पे एक, इसको हम कमेंट कर देते हैं और यहाँ पे मैं एक नया बनाने वाला हूँ। अगेन मार्क्स नाम से बना लेते हैं मार्क्स, लेकिन इसको इनिशियलाइज करेंगे टू डी एरे की तरह, तो दो बार स्क्वायर ब्रैकेट लगाएंगे। उसके बाद न्यू इंट, क्योंकि ये इंट टाइप का है आपका, ठीक है। उसके बाद इंट के अंदर हम लिखेंगे यहाँ पर let's say मेरे पास कितने बच्चे हैं। रोज़ का मतलब पहला है, रोज़ का मतलब कितने बच्चे हैं आपके पास, ठीक है, कितनी रोज़ आप बनाने वाले हो, क्योंकि यहाँ पे मैं इस तरीके से डेटा स्टोर कर रहा हूँ कि जो रोज़ है वो बता रही है कि कितने बच्चे हैं मेरे पास। तो let's say मेरे पास चार बच्चे हैं, ठीक है, तो चार। उसके बाद कितने कॉलम्स हैं, मतलब कितने सब्जेक्ट्स हैं। तो यहाँ पे जो रोज़ है वो बता रहे हैं नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, लेकिन जो कॉलम्स है वो बता रहे हैं कि कितने आपके पास सब्जेक्ट्स हैं। तो मेरे पास सपोज करो तीन सब्जेक्ट्स हैं। तो इस तरीके से मैंने फोर रोज़ और तीन कॉलम्स का यहाँ पर मैट्रिक्स बना लिया। इसे क्या वो टू डी एरे या फिर मैट्रिक्स, एक ही बात है। उसके बाद इनके अंदर आप डेटा किस तरीके से डालोगे, तो डेटा डालने के लिए इसके अंदर क्योंकि आपके पास अब दो दो ब्रैकेट हैं, तो यहाँ पे आप दो दो इंडेक्सेस डाल रहे होते हो, ठीक है, दो दो इंडेक्सेस डाल रहे होते हो और आप यहाँ पर इंडेक्सेस देख भी सकते हो। समझ में आ भी रहा होगा कि यहाँ पे क्या चल रहा है। जीरो जीरो, इसका मतलब आप बताओगे यहाँ पर रो और कॉलम। पहली वाली बताएगी कि कौन सा रो है और दूसरा वाला बताएगा कौन सा कॉलम है। जीरो जीरो का मतलब जीरो रो और जीरो कॉलम। ये बताएगा आपको जीरो रो फर्स्ट कॉलम। यहाँ पे ये कॉलम वन टू थ्री फोर मत देखो, यहाँ पे एक्चुअल इंडेक्स तो हमें पता है, एक्चुअल इंडेक्स तो हमें भैया हमें पता है, वो क्या है जीरो वन टू थ्री, और एक्चुअल रो भी हमें पता है जीरो वन टू। तो यहाँ जो नंबर लिखा हुआ है आप देख रहे हो ये जीरो है, तो ये जीरो पूरे टाइम जीरो रहने वाला है यहाँ पर जीरो जीरो जीरो, क्योंकि ये रो जीरो है। तो सिमिलरली अगर आप इस वाले डेटा, डेटा को देखो which is row number one, तो यहाँ पर तो वन है, और ये कॉलम नंबर टू, तो ये कॉलम टू है, क्योंकि जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग होती है, राइट। तो ए वन टू जो है वो हमें ये वाली पोजीशन बताएगा। इसका मतलब क्या है कि रोल नंबर वन के इस वाले सब्जेक्ट के मार्क्स बता दो which is at index number two, ठीक है। जरा ये चीज़ करके देखते हैं, या फिर सिमिलर चीज़ हमें अगर यहाँ करनी है तो ये चीज़ करके देखते हैं। तो मैं आऊँगा यहाँ पर और marks zero zero equals to twelve, marks zero one एक सेकेंड, इसके अंदर नहीं घुसेंगे, बाहर निकल के marks zero one equals to ninety eight, marks zero two equals to let's say thirty four. तो यहाँ पर मैंने ज़ीरो रोल नंबर वाले बच्चे के तीनों सब्जेक्ट के मार्क्स स्टोर कर दिए। उसके बाद अगले रोल नंबर के बच्चे को लेकर आते हैं तो मार्क्स वन, पहला नंबर बता रहा है रोल नंबर which is रो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एक तरीके से समझने के लिए कि जो रो है वो आपका बताती है स्टूडेंट रोल नंबर, ये बस समझने के लिए है। उसके बाद जो कॉलम है वो हमें बताता है कि मार्क्स इन द सब्जेक्ट या फिर सब्जेक्ट पोजीशन। उसके बाद जो आप वैल्यू स्टोर कर रहे हो वो उस बंदे के उस रोल, आ, उस रोल नंबर के उस सब्जेक्ट के अंदर मार्क्स हैं। Marks one zero equals to twelve, marks one one equals to let's say sixty seven, marks one two equals to let's say eighty seven. इस तरीके से मैंने रोल नंबर वन जिसका है उसके भी तीनों सब्जेक्ट के मार्क्स स्टोर कर लिए हैं। अगेन याद रखना है roll number one roll number zero तो कुछ नहीं होता भैया, क्योंकि अगेन आपको पता है जावा के अंदर जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग है, तो कुछ नहीं कर सकते हम, ठीक है। जावा ने बोल रखा है जीरो से स्टार्ट होना है तो जीरो से स्टार्ट करना पड़ेगा हमें। तो इस तरीके से मैंने दो बच्चों के मार्क्स स्टोर कर लिए। सिमिलरली मैं काम करता हूँ, मैं यहाँ पर इनके कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे हो जाएगा टू और नीचे हो जाएगा थ्री। तो मैंने सब बच्चों के नाम मार्क्स स्टोर कर दिए यहाँ पर। तो पहले बच्चे के मार्क्स ये, दूसरे के ये, तीसरे के ये, चौथे के ये। तो इस तरीके से तो आप लोग नॉर्मली जो आपका डिक्लेयर होता है, मतलब आपने पहले बनाया उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पे डिक्लेयर किया। लेकिन आप चाहते हो कि नहीं यार ये तो बहुत ही कम्बरसम लग रहा है, इनिशियलाइज करते हुए बता दो, क्योंकि वो थोड़ा ईजी होगा। तो ये सारी लाइन आपको नहीं लिखनी पड़ेंगी, तब तब आपका नॉर्मल बड़े ईजिली काम हो जाने वाला है। उस केस में आप पहले से नहीं बताओगे कितने साइज़ का एरे है। उस केस में आप क्या करोगे ऐसे कि पहले आपने लगाया करली ब्रेस, उस करली ब्रेस के अंदर आप लगाओगे एक दूसरा करली ब्रेस और आप यहाँ पे आप मार्क्स बता दोगे। तो पहले बताओगे आप ट्वेल्व, नाइन्टी एट और थर्टी फोर। तो ट्वेल्व, नाइन्टी एट और थर्टी फोर, इसका मतलब क्या है कि रोल नंबर ज़ीरो के ये तीन मार्क्स हैं तीनों सब्जेक्ट के अंदर। उसके बाद अगला आप बताओगे ट्वेल्व, सिक्सटी सेवन और एट्टी सेवन, ठीक है। तो अब थोड़ा ईजी लग रहा होगा आपको, हाँ भैया अब थोड़ा समझ में आ रहा है, अब थोड़ा ईजी हो गया है मार्क्स फिल करना, लेट्स से ये सब। अब आप यहाँ पे जितने मर्जी बच्चे डाल सकते हो, लेट्स से इस तरीके से। तो यहाँ पे क्या है, मेरे पास चार बच्चे हैं जिनके पास तीन सब्जेक्ट्स हैं और इस तरीके से मैंने उनके मार्क्स स्टोर कर लिया। और आपको कभी कोई भी एक्सेस करना है एस आउट सपोज करो मार्क्स, और अगर आपको ये वाले मार्क्स स्टोर करना है 98, तो मुझे बताओ क्या लिखोगे। 98 अगर आपको स्टोर करना है तो सोचो क्या लिखोगे। 98 के लिए 0 1 2 सेकंड इंडेक्स और साथ में कौन सा कॉलम है, 0 1 1 वाला कॉलम है। इस तरीके से तो मार्क्स 2 1 आप लोगों ने किया तो आपको पता है 98 मिलने वाला है। इसको रन करते हैं तो यहाँ देखो 98 मिल रहा है। ऊपर मैंने शायद एक मैक्स इंट भी प्रिंट करा रखा है, इसको हम कमेंट कर देते हैं, दोबारा रन करते हैं तो अब हमें 98 मिलने वाला है। आपको अगर 23 एक्सेस करना है तो उसके लिए क्या करेंगे, इसको मैं करता हूँ रिपीट। तो 23 कहाँ पर है, 23 है सेकंड रो में, 0 1 2। पहले तो रो, रो हमारी ऐसे होती हैं, हॉरिजॉन्टल चीज़ें हमारी रोज होती हैं, तो रो नंबर 2 है इसकी, और कॉलम कौन सा है, कॉलम है ये vertical 0 1 2, column number भी 2 है। तो इस तरीके से चलाते हैं, अब आपको मिलेगा 23। अब जरा सोचो इसके अंदर क्या मिलने वाला है आपको। इसको मैं करता हूँ रिपीट और यहाँ पर मैं लिखूँगा 1 और 3। बताओ इसके अंदर क्या मिलने वाला है। सोच लिया होगा आप लोगों ने, इसके अंदर आप लोगों को index out of bound exception मिलने वाला है। क्यों? क्योंकि आपको दिख रहा है, यहाँ पे देखो थोड़ी सी वार्निंग भी आ गई है, array index is out of bound. आपको दिख रहा है कि इसके अंदर थर्ड इंडेक्स का कोई कॉलम है ही नहीं, क्योंकि आपके टोटल कॉलम ही इसके अंदर 3 है, तो थर्ड इंडेक्स का मतलब फोर्थ कॉलम, ऐसा कुछ तो प्रेजेंट नहीं है। तो यहाँ पे आप लोगों को एरर मिलने वाला है और आप देख सकते हो अगेन सेम एरर मिलेगा, array index out of bound, array index out of bound exception, index 3 out of bound for length 3, कि आप लोग इंडेक्स 3 फाइंड करने का ट्राई करो जिसके अंदर लेंथ ही 3 है, तो ये तो अलाउड नहीं है, राइट। तो इसीलिए यहाँ पे आप लोगों को ये एरर मिला है, यहाँ पे आप 2 लिख सकते हो। तो आप लोगों को बताओ अब कौन सा मिलेगा, इसके अंदर क्या वैल्यू मिलेगी। तो फर्स्ट रो, फर्स्ट रो कौन सी है, फर्स्ट रो ये है, उसके बाद सेकंड कॉलम ये है, तो 87 मिलने वाला है, ये वाली चीज़, ठीक है। तो I think आप लोगों को टू डी एरे क्यों यूज़ किए जाते हैं और कैसे यूज़ करते हैं, ये दोनों चीज़ें समझ में आ गई होंगी। और इस तरीके से आप लोग Multidimensional एरे बना रहे होते हो। Multidimensional एरे को थोड़ा और अच्छे से हम पढ़ रहे होंगे आने वाली क्लासेस के अंदर, जब हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे इसके ऊपर। लेकिन एक चीज़ मैं आप लोगों को और बताना चाहता हूँ कि Multidimensional एरे के अंदर एक्चुअली में इंटरनली कैसे स्टोर होता है चीज़ें, ठीक है, इंटरनली क्या पूरा का पूरा सिस्टम होता है, जरा वो समझते हैं। तो जब आपने एक नॉर्मल एरे बनाया था, वन डायमेंशनल एरे, याद है आपको क्या करते थे, ये हमारा वन डायमेंशनल एरे है सपोज करो, इसके अंदर ये चार वैल्यू स्टोर हो सकती हैं, this is your array. तो आपके पास सिर्फ पहली जगह का लोकेशन प्रेजेंट है और इस तरीके से आपने चार नंबर स्टोर कर लिया है। अब जब आपने इसके अंदर टू डायमेंशनल एरे बनाया, इस तरीके से सपोज करो आपने एक टू डायमेंशनल एरे बनाया, तो क्या होगा, ये बेसिकली एक एरे ऑफ एरे है। तो आपके पास अभी भी चार चीज़ें हैं, लेकिन ये जो चारों पोजीशंस है ना, ये चारों चारों अलग अलग एरेज को पॉइंट कर रही हैं। मतलब कि एक एरे आपका ये है, जिसके अंदर सपोज करो एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, जिसके अंदर पाँच लेंथ है, इसके अंदर पाँच लेंथ है, एक दो तीन चार पाँच, इसके अंदर पाँच लेंथ है, एक दो तीन चार पाँच, और इसके अंदर भी पाँच लेंथ है, एक दो तीन चार पाँच। और उसके बाद क्या हो रहा है, ये जो चीज़ है, पहली वाली जो चीज़ है ये पॉइंट कर रही है पहले वाले को, ये वाली जो चीज़ है ये पॉइंट कर रही है इसको, ये वाली चीज़ पॉइंट कर रही है इसको, और ये वाली चीज़ पॉइंट कर रही है इसको, ठीक है। तो एक्चुअली में आप लोगों ने यहाँ पे चार चार एरे बना लिए हैं और उन चारों एरे को क्लब कर दिया है एक दूसरे एरे के अंदर, जिसको फाइनली नम पॉइंट कर रहा है, ठीक है। तो नम के पास इसकी लोकेशन है, अगर नम को किसी भी एरे के पास जाना है तो वो बड़े ईजिली जा सकता है, क्योंकि इसके पास अगर इसकी जगह है और सबके सब कंटिन्यूस फैशन में स्टोर्ड है तो आप इजीली किसी भी लोकेशन का पता लगा सकते हो। अगेन वही मैथ का फॉर्मूला लगाना है आपको। अगर ये पता लगाना है कि ये कहाँ पर है तो आपको पता है कि ये वाली जो जगह है ये जो है ये आपकी, अ, फर्स्ट रो के अंदर है और, अ, सेकंड कॉलम के अंदर है, ठीक है। फर्स्ट रो है ये ज़ीरो वन टू थ्री, तो फर्स्ट रो है। उसके बाद कॉलम कौन सा है, वो कॉलम ये है, ठीक है। ये आपके कॉलम्स होते हैं इस तरीके से। तो zero one two three four जो दूसरी वाली चीज़ है वो आपकी कॉलम है। दूसरी वाली चीज़ जो कॉलम मैं कह रहा हूँ वो एक्चुअली दूसरे वाले अंदर वाले एरे की इंडेक्स है। पहली वाली चीज़ जिसको मैं रो कह रहा हूँ वो एक्चुअली आपके ऊपर वाले एरे की इंडेक्स है। तो this thing जो रो है वो आपकी ऊपर वाले एरे की इंडेक्स है, और जो दूसरी चीज़ है कॉलम वो आपके अंदर वाले एरेज की इंडेक्स है। इस तरीके से आपके Multidimensional एरे काम करते हैं और स्टोर्ड होते हैं। इस तरीके से आप किसी भी, अ, पोजीशन को एक्सेस कर पाते हो जस्ट बाय नोइंग टू चीज़ें, दो वेरिएबल्स, ठीक है। टू डायमेंशनल है तो दो चीज़ें चाहिए होंगी, दो जगह चीज़ें चाहिए होंगी, तभी आप चीज़ें पता लगा सकते हो, किसी भी जगह की लोकेशन पता लगा सकते हो, ठीक है। इसी वजह से आप लोग यहाँ पर दो इंडेक्सेस का यूज़ कर रहे होते हो। इस तरीके से आपके Multidimensional एरे काम करते हैं। तो यही था हमारे एरेज के अंदर। इनको हम यूज़ कर रहे होंगे एक्चुअली बहुत ज़्यादा। Multidimensional एरे के ऊपर हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे, काफ़ी सारे एरेज के ऊपर भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे। बट ये सब देखेंगे हम आने वाली क्लासेस के अंदर। अभी हमने बहुत बेसिक चीज़ें समझेंगे कि एरे कैसे काम करते हैं, कैसे इनिशियलाइज करते हो, कैसे डिक्लेयर करते हो, साइज कैसे डालते हो, किस तरीके से यूज़ करते हो, फॉर ईच लूप लगा के आप कैसे इटरेट वगैरह करते हो। तो ये सब था आपके एरेज के अंदर। इसके बाद हम बात कर रहे होंगे फंक्शंस की, बट वो हमारी नेक्स्ट क्लास के अंदर चलते हैं। Bye bye.